आज हम बनाएंगे Beef Stew Keema। बहुत ही आसान रेसिपी और बहुत ही मज़े का बनता है। इसके लिए हमने ये चीज़ें ली हैं। सबसे पहले तो हमने लिया है ज़ीरा और साबुत धनिया, इसको हमने रोस्ट कर लिया था और दरदरा कूट लिया है। ये दोनों एक एक चमची हैं। और ये एक बड़ी प्याज है जिसे हमने कट कर लिया है। सात लहसुन के जवे हैं और इन लहसुन के जवों को हम कूट लेंगे। दो कप गीर हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। इसके बाद जो हमने लहसुन कूट के रखा था वो इसमें डाल देंगे और इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे। हल्का सा फ्राई करने के बाद हम इसमें डालेंगे दस काली मिर्चें, पाँच लौंगें, एक बड़ी इलायची और दो से तीन टुकड़े दालचीनी के। इसे हम हल्का सा फ्राई करेंगे, ज़्यादा फ्राई नहीं करना। और ये हमने हाफ़ के जी बीफ कीमा लिया है और अब हम प्याज ऐड कर देंगे। और प्याज को आपने ज़्यादा फ्राई नहीं करना, तकरीबन तीस से चालीस सेकंड ही फ्राई करना है। इसके बाद हम इसमें छः साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे कीमा और कीमा डालने के बाद कीमे को हमने अच्छे से दो से तीन मिनट फ्राई करना है। फ्राई करने के बाद जब इसका कलर चेंज हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक जो हमने कूट के रखी थी। और अदरक डालने के बाद आपने इसे दो से तीन मिनट और फ्राई करना है। और इसमें उसी ड्यूरेशन में आप डाल दें एक सर्विंग स्पून दही का। दही डालने के बाद आप इसे अच्छे से फ्राई करें और फिर आप इसमें ऐड करें जो ज़ीरा और धनिया हमने कूट के रखा था वो। और अब इसे फ्राई करते रहें, तकरीबन एक मिनट और फ्राई करना है। फिर इसी ड्यूरेशन में हम इसमें टमाटर भी ऐड करेंगे एक दरमियाना, और साथ ही हस्ब ज़ायका नमक भी डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें एक कप गीर पानी डाल के इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे धीमी आंच पर, ताकि कीमा गल जाए। और ये देखिए कीमा गल चुका है, टमाटर भी गल चुके हैं। अब हम इसे अच्छे से फ्राई करेंगे और फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्चें। आप अपने हिसाब से हरी मिर्चें इसमें डाल सकते हैं और इसे एक से दो मिनट अच्छे से भूनेंगे। और ये देखिए हमारा कीमा रेडी है। इस कीमे के साथ आप पराठा बना के खाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट मिलती रहे।